हेलो बच्चों, कैसे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम आपके लिए एक बेहतरीन टॉपिक लेकर आए हैं, metal और non metal चैप्टर, जो कि क्लास टेंथ एनसीईआरटी का चैप्टर थर्ड है। इस चैप्टर में कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके बारे में हम डिटेल एनालिसिस करेंगे। साथ में आपको हम ये हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं, जितने क्वेश्चन हम बता रहे हैं बोर्ड अगर पूछेगा तो वो क्वेश्चन यहीं से पूछेगा दो हज़ार तेईस के एग्ज़ाम में। ये हमारी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो अगर आप इस वीडियो को स्किप करके देखते हैं तो आपका काफ़ी नुकसान हो सकता है। अगर आप स्पेशली क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं, आप दो हज़ार तेईस का बोर्ड एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, चाहे वो यूपी बोर्ड का हो चाहे वो CBSE BOARD का हो, ठीक है, तो आप इस वीडियो के माध्यम से इस चैप्टर से हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स ला सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारा जो चैप्टर है उसका नाम है metal और non metal. ठीक है भाई, पहले तो आपको छोटी क्लास में बताया गया होगा metal क्या होता है, non metal क्या होता है। तो metals क्या होते हैं? ऐसे लोग से होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, ठीक है, लस्ट्रस होते हैं, डक्टाइल होते हैं, मैलिएबल होते हैं। और non metal क्या होते हैं? जिनमें ये सारी प्रॉपर्टीज़ नहीं होती हैं। पर यहाँ पर हमें ये सारी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है, हमें कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स पे बात करना है जो कि बार-बार बोर्ड ने पूछा है। जैसे कि एक टॉपिक हमारी है डक्टिलिटी। भाई ये डक्टिलिटी क्या है, इसके बारे में आइए हम पढ़ते हैं। देखिए भाई, डक्टाइल नेचर metal का एक स्पेशल फीचर होता है। इसमें जो भी metals होते हैं ना, अगर metal डक्टाइल है तो जो उसका लंबा सा, पतला और लंबा सा हम लोग वायर बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? वायर बना सकते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं it is a special property of metal in which metal can convert in thin long wire. किस में कन्वर्ट कर सकते हैं? थिन लॉन्ग वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये भाई जो हमारी metal की स्पेशल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो आप डक्टाइल बोल सकते हैं। अगर बात कर लें हम गोल्ड की, गोल्ड की इसकी सबसे अच्छी डक्टिलिटी होती है। लगभग एक ग्राम गोल्ड में नियर अबाउट हम वन किलोमीटर वायर बना सकते हैं। ठीक है, कुछ बुक टू ग्राम लिखती हैं, तो आप ध्यान रखिएगा लगभग एक ग्राम गोल्ड में हम एक सॉरी एक किलोमीटर हमने किलोग्राम लिख दिया है, एक ग्राम गोल्ड में हम एक किलोमीटर लंबा वायर बना सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज़ हैं हमारी जो कि गोल्ड के लिए होती हैं।
तो एक ग्राम में हम एक किलोमीटर लंबा वायर बना सकते हैं। तो ये तो कुछ ही विशेष बातें नहीं थी। अब हम बात करते हैं विशेष बातों की। तो ये लेकिन जो सवाल हमने कराया अभी आपसे, ये सवाल CBSE ने नियर अबाउट थ्री टाइम पूछा है, थ्री टाइम्स पूछा है। क्या पूछा? उन्होंने कहा कि डक्टिलिटी क्या होती है। तो आपको डक्टिलिटी के बारे में पता चल गया कि ये एक metal की स्पेशल प्रॉपर्टी है जिसमें metals क्या करते हैं, अपने को थिन वायर में कन्वर्ट कर लेते हैं, जो कि सबसे अच्छी बात ये है गोल्ड के अगर एक ग्राम को लिया जाए तो एक किलोमीटर लंबा वायर बना सकते हैं, ठीक है। अगली बात आती है मेलेबिलिटी। मेलेबिलिटी देखिए भाई, ये एक प्रॉपर्टी जिसमें metal को ना हम लोग क्या करते हैं, metal को बीट करते हैं, पीटते हैं, बीट करके किसी भी शेप में बना देते हैं, ठीक है। हाँ, एनी शेप प्रोवाइड करा देते हैं। मतलब हम कह सकते हैं by beaten metal, metal can convert in any shape. Metal को हम किसी भी शेप में बना देंगे, चाहे वो सुराही बना दें हम लोग, चाहे हैमर बना दें। तो ये एक स्पेशल प्रॉपर्टी है metal की, metal को हम लोग पीट पीट कर कर कोई भी शेप दे सकते हैं। और उसकी इस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग इसी प्रॉपर्टी को इसके बोलते हैं मेलेबिलिटी। मेलेबिलिटी एक प्रॉपर्टी है जिसमें metals को हम पीट पीट करके किसी भी शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन इसकी एक स्पेशल, स्पेशल प्रॉपर्टी ये भी है, ये ब्रेक नहीं होता। अगर हम इसको तोड़ते हैं तो ये ब्रेक नहीं होता, ठीक है। तो आपको मेलेबिलिटी के बारे में भी पता चल गया। इसको भी CBSE ने नियर अबाउट थ्री टाइम पूछ रखा है, तो आप जानते रहिएगा जो मेलेबिलिटी ये क्या है, metal की एक प्रॉपर्टी, इसमें metal को पीट करके आप कोई शेप दे सकते हैं, लेकिन metal आपका टूटेगा नहीं, ठीक है। आपने देखा भी होगा जो आयरन के ऑब्जेक्ट होते हैं उनको पीटा जाता है और शेप दिया जाता है, कभी-कभी हीट करके पीटा जाता है, ठीक है। एक और बहुत ही स्पेशल प्रॉपर्टी है जो कि एनोडाइजिंग है। अभी लेटेस्ट ये कुछ नया कॉन्सेप्ट आपको लगेगा, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो थोड़ा पेशेंस से देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। देखिए एनोडाइजिंग एक प्रोसेस होता है जिसमें ना ऑक्साइड का एक मोटा सा लेयर बन जाता है। कहाँ पर? एल्यूमिनियम के सरफेस पर। अगर ये एल्यूमिनियम है तो इसके ऊपर ना ऑक्साइड की एक मोटी सी लेयर बन जाती है। ऑक्साइड मतलब आप जानते ही हैं ब्राउन कलर की होती है, ठीक है। तो ये लेयर बन जाती है, थिक ऑक्साइड की लेयर बन जाती है कहाँ पर? एल्यूमिनियम के सरफेस पर। ये क्या है? ऑक्साइड लेयर है, ठीक है, ऑक्साइड लेयर है। और वो भी कैसी है? थिक है, मोटी सी। ध्यान देना, कभी-कभी एमसीक्यूज में थिक थिन करके पूछा जाता है, तो यहाँ पर हमने डेफिनेशन में भी लिख रखा है थिक ऑक्साइड लेयर बनती किसकी सरफेस पे बनती है? तो on aluminium surface, on aluminium surface, aluminium के सरफेस पर आपकी मोटी सी ऑक्साइड की लेयर बन जाती है, ठीक है। तो आपको ये बातें ध्यान से समझनी है।
कि एनोडाइजिंग क्या है, एक प्रोसेस जिसमें एल्यूमिनियम के सरफेस पर on aluminium surface thick oxide layer form, ठीक है, ऑक्साइड की मोटी सी लेयर बन जाती है। तो हमारा ये भी टॉपिक कवर हो गया, एनोडाइजिंग क्या है। तो anodising is a process, आप we can say the process of formation of thick oxide layer on aluminium. तो देखो भाई, और ऐसा होता कब है, जब इस एल्यूमिनियम को आप क्या करेंगे, एयर के कांटेक्ट में छोड़ देंगे। एयर मतलब समझ रहे हैं ना, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में छोड़ देंगे, मतलब कि ओपन में छोड़ देंगे, तो ये क्या करता है, एयर से रिएक्ट करके बना देता है इसके ऊपर लेयर। अगर देखिए यहाँ केमिकल रिएक्शन कौन सी इन्वॉल्व हो रही है, तो एल्यूमिनियम भैया Metal है, जब ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है तो ये बनाता है A L two O three, पर ये रिएक्शन बैलेंस नहीं होगी, इसलिए हमें बैलेंस करना है, ठीक है। तो हम इसको कर लेते हैं four aluminium and three oxygen, so four two two जा फोर एंड थ्री टू जा सिक्स। तो ये हमारी एक बैलेंस रिएक्शन है और ये ऑक्साइड जो है सॉलिड फॉर्म में होता है, एल्यूमिनियम भी सॉलिड फॉर्म में होता है, जबकि ऑक्सीजन की बात करें तो ये गैसियस फॉर्म में होता है। चलिए ठीक है, इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी। तो अब हम चलते हैं एक स्पेशल टॉपिक की तरफ, जो कि नियर अबाउट CBSE ने फाइव टाइम पूछा। देखिए हमने जो भी क्वेश्चंस लिए हैं ना, CBSE के most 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 important questions हैं और इन क्वेश्चंस को CBSE ने बार बार पूछा है और हम इसीलिए आपको हंड्रेड परसेंट ये गारंटी देते हैं, एक बार फिर से लिख देते हैं, अगर क्वेश्चन इस चैप्टर से बनेगा तो CBSE इन्हीं क्वेश्चंस को पूछेगा और उसकी क्षमता नहीं है कि वो बाहर से क्वेश्चन पूछ सके। एक्वारेजिया, ये टर्म्स क्या है, एक्वारेजिया, ठीक है, इसको हमें पढ़ना है। एक्वारेजिया को हम लोग लैटिन वर्ड यूज करते हैं रॉयल वाटर, ठीक है। रॉयल टर्म्स मतलब आप जानते ही होंगे, प्योरिटी के लिए यूज़ करते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि बहुत ही परफेक्ट चीज़ों के लिए। तो एक्वा <coughs> सॉरी <coughs> एक्वारेजिया है क्या, तो actually it is mixture, it is mixture, यह एक मिक्सचर है। किसका है भैया, तो ये आप ध्यान देना, इस पर जो सवाल आया था ना, सबकी वाट लग गई थी। It is mixture of conc, किसका देखना, कंसंट्रेट, किसका किसका, H C L plus conc H N O three, समझिएगा एच एन ओ थ्री। अब देखिए जो बोर्ड ने घुमा दिया था, क्या घुमाया था, एक बार यहाँ डाइल्यूट लिख दिया और एक बार यहाँ कॉन्क लिख दिया, तो इस तरह से उन्होंने ऑप्शन शिफ्ट करते रहे। लेकिन आपको ध्यान देना है कि दोनों कंसंट्रेट होते हैं और इनका रेशियो होता है थ्री टू वन। ये एग्जाम्पलर बुक का भी सवाल है और 2018 के आसपास CBSE ने भी इसको पूछा था, ठीक है, 2018 के आसपास पूछा था। तो आप ध्यान देना कि जब अगर आप कंसंट्रेटेड एच सी एल और concentrate, concentrated H N O three, जिसको हम नाइट्रिक एसिड बोलते हैं, ये क्या है, नाइट्रिक एसिड, और आपका एच सी एल तो आप जानते ही होंगे, नाइट्रिक एसिड। एच सी एल आपका क्या है, तो एच सी एल आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है।
Hydrochloric acid. अगर इनको हम थ्री टू वन के रेशियो ले लेते हैं तो इसी मिक्सचर को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्वा रेजिया। तो यहाँ आपने देखा हमने लिखा है, पर यहाँ हमने एक टर्म्स नहीं यूज़ किया है, क्या कि दोनों कंसनट्रेटेड होते हैं। ये भी आपका कंसनट्रेटेड होता है और ये भी कंसनट्रेटेड होता है। अब देखो जब वो ऑब्जेक्टिव पूछते हैं ना तो वन इस टू थ्री कर देते हैं, लेकिन आपको ध्यान देना क्या, थ्री इस टू वन होता है, इकतीस होता है और सख्त होता है, इकतीस सख्त होता है, सख्त मतलब ये कंसनट्रेटेड होते हैं, ठीक है। चलिए आते हैं, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर है आपका two, name the metal which does not react with cold water. बहुत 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 important question है, इसको CBSE ने कई बार पूछा है, फिर से पूछने के चांसेस है। तो जो आपका मैग्नीशियम है ये कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं करता, ठीक है, ये कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं करता है, बट ये हॉट वाटर से रिएक्ट करता है, but it can react with hot water, hot water से रिएक्ट करता है, पर ये कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं करता है। तो ये आपने देखा कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल्स हैं जो कि आपको मिल रहे हैं। अगर आप इन सवाल को पढ़ें तो आपको अच्छे नंबर्स आराम से इस चैप्टर से मिल जाएँगे। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल हमारा है name the metal which does not react with cold water as well as hot water, पर वो स्टीम से रिएक्ट करता है। ऐसा Metal बताइए जो कि कोल्ड वाटर और हॉट वाटर दोनों से रिएक्ट नहीं करते पर स्टीम से रिएक्ट करते हैं। तो भैया आपके इसमें तीन Metal होते हैं, कौन-कौन से? तो aluminium, aluminium, zinc and iron. ये तीनों Metal आपके जो हैं कोल्ड वाटर से भी रिएक्ट नहीं करते, किससे नहीं करते? कोल्ड वाटर से। और ये हॉट वाटर से भी रिएक्ट नहीं करते, हॉट वाटर से भी रिएक्ट नहीं करते, पर ये स्टीम से करते हैं, स्टीम मतलब भाप से रिएक्ट करते हैं। तो ये आपके बहुत ही इम्पोर्टेंट metals हैं, तीन metals हैं जो कि आपके ठंडे और गर्म पानी दोनों से रिएक्ट नहीं करते हैं। अब इसी के साथ आपको कुछ और इम्पोर्टेंट सवाल बता देते हैं, जिसके लिए आपको यहाँ कुछ मेंशन नहीं किया गया, फिर भी मैं सवाल को बता देता हूँ। देखो भाई, जब हमारा कैल्शियम, कैल्शियम सी ए, अगर इसको हम पानी में डाल दें, मतलब कि अगर ये रिएक्ट करेगा वाटर से तो क्या बन जाएगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा ना, समझिएगा। लेकिन आपको एक अच्छी बात बताएँ, जब इसको हम डालते हैं पानी में कैल्शियम को, तो ये कैल्शियम क्या करता है ना, इस पानी के बीच में ना तैरता रहता है। ये कैल्शियम जो पानी के बीच में तैरता रहता है। पर ऐसा क्यों होता है, ये CBSE ने पूछा था। जो ये कैल्शियम है ये पानी के बीच में तैरता रहता है। एक्चुअली ऐसा होता क्यों है, क्योंकि जब कैल्शियम को हम पानी में डालते हैं तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन गैस के बबल्स रिलीज होते हैं, किसके? हाइड्रोजन गैस के बबल्स। और ये बबल्स जो होते हैं ना, इस कैल्शियम के ऊपर स्ट्राइक करते हैं, लगातार इस पर क्या करते हैं, स्ट्राइक करते हैं, जिसकी वजह से ये क्या करता है, फ्लोट करता है। ये क्या करता है, तैरता रहता है, ठीक है। तो ये क्या कर लेता है, यहाँ पर अपना तैरते रहते हैं। ये आपका एक मेजर कॉन्सेप्ट है। CBSE ने पूछा था कि कैल्शियम पानी में डालने पर तैरता क्यों है, तो आप बोलेंगे क्योंकि वहाँ पे एक्सेस अमाउंट में, एक्सेस अमाउंट में आपकी हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है, जिसकी वजह से स्ट्राइक होता है उसकी सरफेस पे। ये क्या है, ये कैल्शियम ही तो है, तो और इसकी वजह से वो क्या करते हैं, तैरते रहते हैं, ठीक है। तो ये एक एक्स्ट्रा सवाल हमने आपको कराया। चलिए इसके बाद एक और एक्स्ट्रा सवाल मेरे दिमाग में आया, वो भी मैं करवा देता हूँ। जैसे देखो, कभी भी अगर Metal आपका एसिड से रिएक्ट करेगा, ठीक है, ये आप जानते होंगे, तो ये क्या बनाता है, सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस बनाता है। ये आप जानते होंगे पहले से, फिलहाल एक बार हम रिकॉल कर देते हैं। तो ये सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस, और इसकी टेस्टिंग आप कैसे करते हैं, मैच स्टिक ले जाते हैं तो पॉप साउंड आता है, आपको याद होगा, हमने लैब में भी कराया है कई बार ऐसा, तो आप उसकी भी वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पॉप साउंड मिलता है। लेकिन ये बात तो सही है, लेकिन कुछ metals हैं ना, जो कुछ metals हैं वो आपके एच एन ओ थ्री के साथ भी हाइड्रोजन गैस नहीं देते, ठीक है। वो कौन-कौन से metals हैं उन पे भी हम बात करेंगे। और CBSE ने ये भी पूछा था ना कि ऐसा क्यों होता है, तो एक्चुअली ये जो metals पहले उनके बारे में बात कर लेते हैं। भैया जनरली जो metals होते हैं वो हाइड्रोजन गैस नहीं देते हैं जब एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट करें। सॉरी, थोड़ा सा यहाँ एरर है, मैं सही करता हूँ। देखिए जनरली जो metals होते हैं, अगर Metal की बात करें, अगर ये एच एन ओ थ्री से रिएक्ट करते हैं, एच एन ओ थ्री एक क्या है, कॉन्क एसिड है, कंसनट्रेटेड एसिड है, तो ये क्या है, हाइड्रोजन गैस नहीं देते हैं, अधिकतर Metal नहीं देते हैं। ऐसा क्यों होता है, तो इसका रीजन ऐसा क्यों होता है ये भी पूछा था बोर्ड ने। दूसरा, कुछ ऐसे metals हैं जो कि एच एन ओ थ्री के साथ भी हाइड्रोजन गैस देते हैं, तो पहले उन दोनों metals के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए भाई, मैग्नीज एंड मैग्नीशियम, ये दोनों Metal जो होते हैं ये एच एन ओ थ्री के साथ, एच एन ओ थ्री के साथ आपके, देखिए मैं बात कर रहा था मैग्नीज और मैग्नीशियम के बारे में, ये कॉन्क एच एन ओ थ्री के साथ हाइड्रोजन गैस देते हैं, बाकी लोग नहीं देते हैं। पर ऐसा क्यों होता है इसके बारे में हम आपको रीज़न बता देते हैं। तो रीज़न भैया ये होता है, जो आपका हाइड्रोजन गैस बनता है ना, जब एच एन ओ थ्री किसी Metal से रिएक्ट करता है तो बनता है ये, लेकिन यह एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये बात ध्यान समझिएगा, यह एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जिसकी वजह से इस एच टू को कन्वर्ट कर देता है एच टू ओ में, ठीक है।
ये क्या कर देता है, H2 को कन्वर्ट कर देता है H2O में, और किसके थ्रू, तो ये ऑक्सीडेशन के थ्रू कन्वर्ट करता है। लेकिन खुद क्या होता है भाई, तो खुद जो होता है आपका HNO3, खुद क्या होता है, ये रिड्यूस हो जाता है, खुद तो रिड्यूस्ड हो जाता है, ठीक है। किसमें होता है, तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड में, NO के फॉर्म में होता है, N2O के फॉर्म में होता है एंड NO2 के फॉर्म में। इनमें से किसी एक फॉर्म में ये खुद को रिड्यूस कर लेता है। एक बार आंसर फिर से बता देते हैं हम। जो आपका Metal है जनरली जब वो HNO3 के साथ रिएक्ट करता है तो कभी भी हाइड्रोजन गैस नहीं देता है। तो बोर्ड ने पूछा था ऐसा क्यों होता है, तो एक्चुअली जो HNO3 है एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्या है कि स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। जब ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसकी वजह से क्या होता है कि ये अपने को रिड्यूस कर लेता है और जो वाटर की सॉरी जो आपका H2 निकलता है उसको ऑक्सीडाइज करके H2O में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। ये इसका आंसर हो गया। आइए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और ये है what happen when metal react with acid. तो जिसका आंसर हमने बता दिया था आपको पहले ही, जब कोई भी Metal का जब कोई भी Metal किसी एसिड से रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है, ये सॉल्ट प्लस वाटर बनाता है, ठीक है, सॉल्ट प्लस वाटर बनाता है। चलिए इसको आगे हम एनालिसिस करते हैं। आइए साथ में कुछ एग्जाम्पल भी कर लेते हैं। जैसा हमने बताया कि Metal अगर एसिड से रिएक्ट करता है तो क्या बनता है, सॉल्ट प्लस वाटर नहीं बनता, सॉरी हाइड्रोजन गैस बनती है, मैं गलती से लिख दिया था। तो आइए हम इसका एग्जांपल चेक कर लेते हैं। जैसे एक Metal हमने लिया सोडियम, अगर इसको हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डाला तो ये एक साल्ट बनाता है जो कि NaCl और आधा मोल बनाता है हाइड्रोजन गैस। इसी तरह से अगर हमने मैग्नीशियम Metal को हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्ट कराया तो ये MgCl2 एक सॉल्ट बना लेगा, प्लस साल्ट के साथ आपका क्या बनेगा, तो आपका जो बनता है हाइड्रोजन गैस बनता है, ठीक है। साल्ट के साथ आपका हाइड्रोजन गैस बन जाता है। लेकिन अगर आपसे कोई ये पूछे कि अगर ये हाइड्रोजन गैस बन रहा है तो इसको आप चेक कैसे करेंगे, तो भैया इस हाइड्रोजन गैस को आप क्या करिए, सोप सॉल्यूशन में पास करा दीजिए। कहाँ, सोप सॉल्यूशन में। सोप सॉल्यूशन में जब आप पास कराएँगे तो कुछ ऐसा करना होगा, जैसे हमने एक टेस्ट ट्यूब ले लिया, टेस्ट ट्यूब में हमने क्या किया, थोड़ा सा एसिड डाल दिया, ठीक है। और एसिड डालने के बाद हमने क्या किया होगा, इसमें कोई ना कोई एक Metal डाला, जैसे कि हमने सोडियम डाल दिया और इसको रबर के कॉर्क से बंद कर दिया और इससे एक डिलीवरी ट्यूब लगा करके इसको सोप सोल्यूशन में डाल दिया। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ बबल्स निकलेंगे अगर रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगी, और इस बबल बबल के साथ जब आप जलते हुए मैच स्टिक्स लाएंगे एक साउंड देगा, क्या, पॉप साउंड, ठीक है, ये पॉप साउंड देगा। इसके माध्यम से आप पता कर सकते हैं कि हाइड्रोजन गैस निकल रही है, और ये भी CBSE ने पूछा था कैसे पता किया जाता है, ठीक है। अगला बहुत ही important question है जो कि आज के लेक्चर का आखिरी क्वेश्चन है। अगला जो क्वेश्चन होगा हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। Explain the type of oxide. देखिए भाई, पहले तो ऑक्साइड होते क्या हैं। देखिए ऑक्साइड का मतलब है कोई भी कंपाउंड होगा अगर ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाए, ई एलिमेंट, मतलब कोई भी, चाहे वो metal हो चाहे non metal हो, तो जो कंपाउंड बनता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ऑक्साइड्स बोलते हैं। ऑक्साइड मेनली आपके थ्री टाइप्स के होते हैं। इन तीनों टाइप्स को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। एक आपका होता है मेटेलिक ऑक्साइड, मेटेलिक ऑक्साइड, ठीक है। दूसरा आपका होता है क्या, non metallic oxide, non metallic oxide, ठीक है। दूसरा आपका क्या होता है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड। और तीसरा होता है एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक ऑक्साइड, ठीक है। ये अपने आप में बहुत ही इम्पोर्टेंट है तीसरा वाला। चलिए हम पहले समझ लेते हैं ये दोनों तीनों हैं क्या। देखो ऑक्साइड हमने बताया क्या, किसी भी एलिमेंट के साथ अगर ऑक्सीजन लग जाए तो हम ऑक्साइड बोल लेते हैं। जैसे अगर मैग्नीशियम के साथ लग जाए तो मैग्नीशियम ऑक्साइड, सोडियम के साथ लग जाए तो सोडियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम के साथ लग जाए तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड। पर आप कहोगे सर कभी आप दो तीन कैसे लिख रहे हैं, तो अगर आपको याद हो इनके एक फार्मूले होते हैं जो कि इनके वैलेंसी के बिहाफ पर बनाए जाते हैं। अगर आपको फार्मूला नहीं पता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, उसका एक वीडियो पहले भी बनाया जा चुका है, लेकिन उस पर एक हम नया वीडियो बनाकर आपको दे देंगे अगर आपको कहीं फार्मूला बनाने में दिक्कत है, ठीक है। चलिए, मेटेलिक ऑक्साइड क्या होते हैं और नॉन मेटेलिक ऑक्साइड क्या होते हैं और एम्फोटेरिक, साथ में इनका नेचर भी पूछा गया था। नेचर देखिए, जो मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं मतलब जो metal प्लस ऑक्सीजन होते हैं वो होते हैं आपके बेसिक नेचर में। ध्यान से समझिएगा, बेसिक नेचर होते हैं। ये बहुत बार पूछा जाता है, ये जो ऑक्साइड है एसिडिक है या बेसिक है, तो ये बेसिक नेचर का होता है। लेकिन नॉन मेटेलिक ऑक्साइड जो होता है वो एसिडिक नेचर का होता है, एसिडिक नेचर का होता है, ठीक है। तो आप ध्यान समझ चुके होंगे। नॉन मेटेलिक कब बनेगा, जब देखिए metal प्लस ऑक्सीजन होगा, समझिएगा ऑक्सीजन, तो आपका बनेगा क्या, मेटेलिक ऑक्साइड, मेटेलिक ऑक्साइड। लेकिन अगर यही नॉन metal हो जाए, क्या, non metal plus oxygen, oxygen, अब ये बनाएगा क्या आपका Non metallic oxide, non metallic, sorry, non metallic oxide, ठीक है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड, ठीक है। अब इनका नेचर हमने क्या बोला, जो मेटेलिक ऑक्साइड होते कैसे होते हैं, वो बेसिक नेचर में होते हैं, और जो आपके नॉन मेटेलिक होते हैं एसिडिक होते हैं। तो कहोगे सर ये तीसरे का क्या काम है? भैया ऐसे ऑक्साइड जो कि एसिड प्लस बेस दोनों के करेक्टर शो करते हो, एसिड प्लस बेस दोनों करेक्टर शो करते हो, उनको हम लोग बोलते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड, ठीक है। ऐसे ऑक्साइड जो एसिड और बेस दोनों के करेक्टर शो करते हो उनको हम लोग बोलते हैं क्या, बेसिक ऑक्साइड, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। अब भैया इसके लिए एक ट्रिक आपको हम बता देते हैं, उससे भी याद कर सकते हैं, और उस तरह से तो बहुत ढेर सारे हैं, ठीक है। ट्रिक से कौन-कौन से लोग आपके एम्फोटेरिक होते हैं, तो अभी हम लिख रहे हैं, तो आप यहाँ से लिख लीजिएगा, पप्पू भाई जनाबे आली सनक गए, ठीक है। लेकिन अभी रहने दीजिए, आपको ट्रिक हम दूसरे वीडियो में बताएंगे, शॉर्ट वीडियो बनाएंगे। अभी इस ढेर सारे एग्जाम्पल्स लिख देते हैं, ठीक है। पहला क्या होता है आपका, तो पहला होता है गैलियम, सॉरी पहला आपका होता है पीबी, ठीक है। दूसरा आपका होता है जेड एन जिंक, तीसरा आपका होता है एल्यूमिनियम, चौथा आपका होता है एस एन, पांचवा आपका होता है जी। और भी ढेर सारे लोग होते हैं, टाइटेनियम होता है, जिरकोनियम होता है, क्रोमियम होता है, कोबाल्ट होता है, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, एंटीमनी, विस्मथ, ढेर सारे लोग होते हैं। पर ये इम्पोर्टेंट्स हैं जो कि आपको बार बार पूछे जाते हैं। ट्रिक मैं बता दे रहा हूँ, पीबी को हमने बोला पप्पू, ठीक है। और पप्पू के बाद एक आता है आपका भाई, भाई पे हम लोग लिखते हैं बोरान, सॉरी हाँ बेरिलियम, पप्पू भाई जनाबे अली शनक गए। देखिए पप्पू भाई, बी ई को हमने बोला भाई, पप्पू भाई जनाबे अली शनक गए। लेकिन देखिए ये जो ट्रिक है अभी इसके लिए आप छोड़िए, आपको ट्रिक की एक स्पेशल वीडियो बनाई जाएगी, उसमें बताया जाएगा, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इस पर भी बात कर लेते हैं। हमने बोला कि नहीं पढ़ाएंगे, पर इरादा बन रहा थोड़ा पढ़ा देते हैं। कैल्शियम फ्लोट क्यों करता है, तो ये आपने ऊपर देखा था, क्योंकि उसमें क्या होता है, कैल्शियम पर हाइड्रोजन गैस के जो बबल्स होते हैं स्ट्राइक करने लगते हैं, जिसकी वजह से कैल्शियम को पानी में डालने पर वो फ्लोट करता है। एक्चुअली ये वायलेंट नेचर में होता है, इस वजह से होता है, ठीक है। चलिए ये भी आंसर आपको पहले से पता था, हमने बता दिया। अगला है type of bond present in ionic compound. भैया देखो आयनिक कंपाउंड है तो आयनिक बॉन्ड होगा। कौन सा बॉन्ड होगा? आयनिक बॉन्ड होगा। अगर आपको याद हो पिछले वीडियो में हमने बताया था जो आपका कार्बोनेट्स कंपाउंड, उसमें कौन सा बॉन्ड था? Covalent bond. तो थोड़ा सा आयनिक बॉन्ड के बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं।
देखिए आयनिक बॉन्ड कब बनता है? जब metal प्लस non metal आपस में जुड़ते हैं तो ये बनाते हैं क्या? आयनिक बॉन्ड। जैसे अगर कोई एक metal है, दूसरा क्या है? non metal है, इनके बीच का जो बॉन्ड होगा वो होगा आयनिक बॉन्ड। आयनिक बॉन्ड पर ये कंडीशन क्या होगी, कब ये बनते होंगे? देखिए यहाँ कंडीशन होती है, जो metal होता है वो इलेक्ट्रॉन देता है और जो non metal है वो लेता है, ठीक है। तो जो metal होगा उसका नेचर होता है इलेक्ट्रोपॉजिटिव और जो non metal इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे एन ए सी एल, इसमें कौन सा बॉन्ड होगा? तो आपको पता है सोडियम क्या है, एक metal है, जबकि क्लोरीन क्या है, एक non metal है। तो यहाँ पर सोडियम अपना इलेक्ट्रॉन देता है क्लोरीन को, पर ऐसा अगर हमें देखना हो तो कैसे देखेंगे? तो आइए देखते हैं। सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 281। अगर देखा जाए तो जब हम सोडियम का स्ट्रक्चर बनाएंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, तो पहले सेल में 2 इलेक्ट्रॉन, ठीक है, दूसरे सेल में कितने हैं, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, इसके बाद एक और सेल है इसमें एक इलेक्ट्रॉन। लेकिन क्लोरीन का बना के आप चेक करिए, एक सेल, दो सेल, तीन सेल, पहले में 2 हैं, दूसरे में 8, तीसरे में 7 है। इसको देखो एक की कमी, यही इलेक्ट्रॉन इसको दिया जाता है। हम चाहे ऐसे बना लें 7, हमने जल्दी के लिए नहीं बनाया है, 4 हो गए, 5 6 7, ठीक है, इसमें 8 बनाना पड़ेगा आपको। तो हमने जल्दबाजी के लिए ऐसा किया है कि ना बनाना पड़े। तो आप देख पा रहे होंगे कि जो सोडियम है इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है और इसके पास कितने हैं, क्लोरीन के पास। तो क्लोरीन का भी अगर आप चेक करना चाहें तो 2 8 7, आउटर मोस्ट में 7 इलेक्ट्रॉन है, एक की ज़रूरत है इनको ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, इसलिए ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन लेते हैं और जो आपका क्या कहते हैं metal होता है सोडियम इलेक्ट्रॉन देता है। देखिए इसके बारे में हमने बहुत जल्दबाजी में डिस्कशन कर लिया क्योंकि ये क्विक रिवीजन क्लास है, लेकिन अगर आपको इसमें थोड़ी सी दिक्कत होती है कौन इलेक्ट्रॉन देगा कौन लेगा, तो आप कमेंट करिएगा, कमेंट करिएगा। इसके लिए एक नई वीडियो बनाई जाएगी जो कि क्लास नाइन्थ के लिए होगी, पर आप उस वीडियो की मदद से ये चीज़ डिसाइड कर पाओगे, ठीक है। एक बहुत ही पॉपुलर सवाल है जो कि आठवां सवाल हमारा है कि जो हमारे आयनिक कंपाउंड्स होते हैं इनकी जो मेल्टिंग पॉइंट्स होती है और बॉइलिंग पॉइंट वो ज़्यादा क्यों होती है। तो एक्चुअली हम रीज़न आपको बता दे रहे हैं, बहुत आसान सा सवाल है। Due to presence of, due to presence of strong ठीक है, presence of strong intermolecular force of attraction, strong intermolecular force of attraction, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में हम लिखते हैं। देखिए जो आपके आयनिक कंपाउंड होते हैं ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर से बनते हैं, लेकिन इनके जो बीच का बॉन्ड होता है ना, इसमें बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन होता है और ये जो बॉन्ड लेंथ होती है वो बहुत छोटी होती है, जिसकी वजह से इसका जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है। अगर बात करें इनके स्ट्रक्चर की तो इनका जो स्ट्रक्चर्स होता है कुछ क्यूबिक स्ट्रक्चर होता है, कुछ इस तरह से होता है। अगर हम आपके कॉमन साल्ट की ही स्ट्रक्चर की बात कर लें तो वो इस तरह से जनरेट होता है। आइए हम लोग आपको बना के दिखा भी देते हैं। देखिए ये कुछ डिफ़िकल्ट होने वाला है, थोड़ा सा आप पेशेंस के साथ देखिएगा। स्ट्रक्चर इतना आसान नहीं है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। तो ये आपका एन ए सी एल का स्ट्रक्चर है, ठीक है, कुछ इस तरह से है। ये आपको इलेवेंथ एन सी ई आर टी में पढ़ाया जाएगा केमिस्ट्री के पार्ट में। और इसी तरह से इधर से भी होगा। थोड़ा सा हमारा स्ट्रक्चर कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है और इसलिए हो रहा है। देखिए ये बहुत बहुत डिफ़िकल्ट ज़्यादा हो गया है, मैंने लीप डाला है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमने फिगर सब छोटा बनाया था। तो फिलहाल इस फिगर की ज़रूरत नहीं है, आप ये समझते रहिए क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर्स होता है। समय आने पर आपको हायर क्लास की जो वीडियो बना के दी गई है उसमें ये टूल से जनरेट किया गया है इस तरह का क्यूब, तो आपको बहुत वेल डिफाइंड मैनर में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ का पार्ट नहीं है, पर आप जानते रहिएगा क्योंकि अगर स्ट्रक्चर इसका कोई पूछे तो बता दीजिएगा क्यूबिक स्ट्रक्चर होता है, क्रिस्टलाइन फॉर्म में होता है। अगले जो सवाल है नाइन एंड टेन इलेवन, ये हम आपको अगले दिन बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ लाइक कर दें, कमेंट सेक्शन में अपने राय दें। साथ में ही आपसे एक अनुरोध है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।